कल की मिटी में मिला तो तेन मानने केंद्रे मंत्रियों से हूं और मानने लुक्षवादेजी से बिलाओं दो मानने केंद्रे मंत्रियों से में डिपार्टमेंट के बारे मार्चित हुए जिसमें जल्शक्ति मंत्री जी जोहें पाटिशा उनके साथ मिटींग वही उसमें स्वच्छ भारत मिशन का काम जिनके पास है उनने शमिक्षा के लिए कई प्रदेशों बलाया था लेकिन उनन प्रदेशा की है राजस्तान के काम को सराह उनका की जहां पर जब सरकार में आये थे तब हम बहुत नीचे थे स्वच्छता में अब धीरी-दीरी काफी क्राफ बढ़ गया दस्वे मंजर पर इंदुस्तान में आ गये हैं हमने उनको अस्वस्त किया है कि मारी कोशिश हम तो रास्तार में हम अबरा प्रत्थम स्थानों का सवस्ता में और एसा प्रियास कर रहे है हमने दो तीन उन से अनुमति भी मागए कि हमको क्योंकि जो डिस्पोजन आइटम से भौजन करते हैं यूज करते हैं जिलास है पतल दोना है इसमें भी कोलितीन के एक लेयर होती और इसके खाने से भी जानवर मगते हैं, ज़रा देते हैं जड़ी लिगे से लिकलती है, उसे लोगों बहुत मुख्षान होता है. हर गाहन बतर बंडार बन जाए ताकि जब भी किसी के सामुय करकर से लिए ने भी भी बरतर मंडार हैं अर्जाम में लेकिन उंक्यों बोजन बनाने के हैं बोजन करने के नहीं हम चाहते बोजन करने के जो पात्र होते हैं उनका मंडार हो जाए तो यह जो डिस्पोजर आइटम से हमारा चुटकालत सूर सकता है उनका आपकी सोच बहुत वलिया इस पर जानवर है उसमें प्रभुक गोमाता है आलाग वो जानवर में गोमाता है यह और अन्य जानवर गोमाता और अन्य जानवर तो घुमते फिरते हैं, कहें बैठते हैं इसके काण से कई जवेर गंड़ी चेह हो ठीवे और तो ये मैंने देखाए कि अदिक्टर वार्सात के समय तो रोणों पर शड़क पर ज्यादा भी बेखते उसके कारश से एक्सिटेंट बहुत हो दिया एक्सिटेंट बहुत हो थे तो मेरा अन्वान है काई मैंने सुना नहीं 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 पराएं कि कम से कब एग हजार लोग त पस्टों को चराने के लिए एक गवाला निक्ट कियाता था और उसको हर घर से निश्चित अनाज होता था पचास किलो एक साल को चरा पाता है सुबह ले जाते हैं साम को वापसा ते तो उसके कारण से वह जब हो जाए गा इस परम्तरा को जीवित कर देगे तो मैं समझता हूं कि हमारे दुर्गतना होने की में काफी कम हो जाएगी, दुर्गतना यह कम हो जाएगी. कि अदूसरा जो घाहिल होते हैं उसके कMiss Radio पाश्रूफ आलक का नुकसान भी होता है तो पीर आस्पीद्ल पाश्रूफ चीक्रिसकों भी डोडा की दोड़ के जाना पड़ता है तो कही सारे खर्चे उन खर्चों से भी निजात मिलेगी और वह खर्चे कोई लाखों में नहीं वो क्रॉडों में होते हैं तो हम गो माता को भचा पाएंगे तो इस देश को बचा पाएंगे उन्हें पूछा कैसे मैंने गो माताजी जिंदा रहेगी, तो मारी जमीन धर्की माताज लिट्टी है, जो रसाइन खार डालते हैं, प्रेस्टिशिसाइट डालते हैं, इसके उरोरासक्ति कमजोर हो गई है, वह गो माता होगी तो गो बत जब जाएगा वहां, उसके एकार्ट प्रवा खर्षक यक्रिष्य के अक्रिष्यों हो रहे हैं इसमें सहथा मिल सकती है। और एदी गोमाता नहीं होगी, तो गुरुवा सक्ति का स्वास्ते थीक है। गूरुवा जमिधुवारी गोमारी जमिन जोयने तो अधिक खाद्यान नहीं दुगाई। और प्रियाप्त खार्द्यान हमको नहीं मिलेगा तो भूके करण बर सकते हैं। इसलिए गोमाता का होना वह अउशक है। और गोमाता का होना अउशक तब होगा जब हम उसके मारने वाले खायकों को नश्ट कर देने। जिसे पोलिथीन है। पोलिथीन में जब भी इसें किसी गोमाता उक्काष्ट होता है और बाक्टर देखतार होता है और इसके आप्रेशन करना पड़ेगा तो कही कई गोमाताओं के पेट तो पचास-पचास किलो का पोलिथीन निकलता है। तो यह हमारे पर बड़ा पाप भी लग रहा है। इसे सबसे चुटकारा पाने के लिए हमको आउशक है कि पोलिथीन ज़ागता है। देड़ करोड लोग हर साल हमारे देश में मरते हीं। पोलिथीन और गंदगीर का अंजी। यदि गंदगीर पोलिथीन चुटकारा पा लेते हैं। तो जो राजस्तामिर जंसेंक के अनुपात के जब में निकाला तो शाड़ा साठ लाक लोग आते हैं। वाले कि साठ लाक लोग उस तो बचा सकते हैं। कुछ सो लोग को ही बचा लेते हैं तो उख वोड़ा उड़ने उने वाला है। इसलिए गोमाता को बचाना बहुत जरूरी है क्योंकि गोमाता बचे की तो हम बचे ने तो कभी नी बच सकती। किसको इसके लिए तयार करना है और तयार होता है कि आपनी जब उस पर विश्वास होता है। तो हमारे बहुत सारे शिक्षक हैं जिन्होंने भामासाओं को तयार किया है। उसके करांग से कुछ क्रोड रुपे रास्ता सरकार को विध्याले बनाने में और अन्य साबगरी होती है। उसके उप्रों के लिए उन्हें हैं और यह क्रम लगातार जारी है। मैं भी निशी हेतों से बंबाई गया था। वहां लग में डेट सो क्रोड पे तक होने तुरंत में कुछा था। पर उसके बाद जो एमोई हुए। जिवारं प्रेटों करवारं जो संपर करते हैं। शिक्षा के लिए लग बारा हजार कोड रुपे हैं में हुए। मैं कलकत्ता लेया था। लग में 200 क्रोड रुपे तक अत्काल उन्हें कोभां किया है। और एक विप्ती ने तो 100 क्रोड रुपे हमको कहा है कि इतना निमानम करें भी किसमी बनाने चला है। यानि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो राजतान में शिक्षा के शिक्षेतर में राश्तान सरकार को सहयोग करना चाहते हैं। और उनसे हम लगाता है संपर्ख में अभी यो समिट हो रही है राजिंग राजतान उसमें भी वह भाग लेगे और उन्हें होने की तुई संथा है। यह तो क्या है कि आज जो काटकम हुआ है यह राजतान की शिक्षक है। राजतान में और राजटिस्तर पर जो पुरुषकर्च शिक्षक हैं। उनका इक फॉर्म बनावा है। और फॉर्म का एक श्याविनार था। मैं समझता हूं जो इनके बीच में बैठाओं में तो यह काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं। और आगे भी इन्होंने अजास्वस्त किया है। कैसी दूर्द राज के गाहों में भी अरियाग को मारे शिक्षा के उप्योगता होती है। तो शेवा निब्रत होने के बावजूद भी हम इस काम को करने को ताया है। जहां बच्चों बठी प्रकार से शिक्षा नहीं बनेगों, दूर्द राज की गाहा हों। जहां लोग आसानी से नहीं पहुचवाती हों। तो इस प्रकार का असोसन मुझे दिया है। हम उनका उप्योग करें। सेने कि स्कूल हमारे देश में अच्छे सेनिक तैयार करता है sector और ऐसे संस्कार्र देता है ताकि सेना में किस प्रकार से काईवार किया जया और सेना में क्यों वहती हुआ जाता है। और राष्टर के पति कितना हमारा समर्पढ़ है। इस प्रकार का मभाव पेड़ा करता है ताकि अधिक से अधिक छात्रों छात्राइं से नामे भर्ती होने के लिए अपनी आपको प्रस्तोत करें। देखो कोई भी काम होता है तो उसकी लगातार परक्ळाना चाहिए। उसको में ननी कलास का है, एक और हर तीन साल में. और तीन साल में देशमें बरने होता है, तो राजस्तान का अभी हो रहा है , उससे हमको ही कता से लेगा करते ह üz और उसको कैसे ओर बढ़ा सकते हैं. जैनि स्क्षा के सिस्या काम सभी कामज़ना बढ़ी बेसे समान था कर दिसको करना हैं. और अस्म हाट रही मेंहें समान करना है, तो उछ ओर आगे जाता हैppe। तो उसको और आगे ले जाना है, यानि शिक्षा के इस तरको निरंतर बढ़ाने के लिए ये पराख कारिकर्म प्रोच्छ करता रहता है.